Hey guys, welcome to my channel. ये इस चैनल की एक नई वीडियो है multiple schedulers के बारे में, जो हम CKA की सीरीज़ कंप्लीट कर रहे थे उसमें ये नई वीडियो है multiple scheduler के बारे में। multiple scheduler का कंसेप्ट क्या होता है, scheduler कैसे वर्क करता है, शेड्यूलिंग की क्या स्ट्रेटेजी रहती है, और इस वीडियो के अंदर हम custom scheduler को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, हम अपना एक custom scheduler बनाने वाले हैं, जैसे क्यूब scheduler होता है Kubernetes के अंदर। Step-by-step हम उसको कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे और उस scheduler को बनाने के बाद में हम एक पोर्ट डिप्लॉय करेंगे और वो पोर्ट को हम उस scheduler से जो हम custom scheduler बनाएंगे उसके उसके उसकी यूज़ करके हम उसको शेड्यूल करेंगे। तो इस वीडियो में हम हर एक चीज़ को प्रैक्टिकली करके देखने वाले हैं और इस वीडियो में जो भी हम कंसेप्ट सीखने वाले हैं, जैसे multiple scheduler क्या है, कैसे काम करता है, उस शेड्यू उस पूरे कंसेप्ट को मैंने एक डिटेल में एक ब्लॉग के अंदर लिखा है और जो भी मैं यामल फाइल्स इसके अंदर यूज़ करूँगी उसको भी उन फाइलों को भी मैंने उस ब्लॉग के अंदर डाल दिया है और वो ब्लॉग की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो आप वहाँ जाके अपने और भी इस कंसेप्ट को डिटेल में पढ़ सकते हैं और जो भी यामल फाइल्स यूज़ हो रही है उसको आप वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के एंड के अंदर, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। हम अपना custom scheduler क्रिएट करने वाले हैं, तो I hope आप सभी बहुत एक्साइटेड होंगे इस वीडियो के लिए। चलिए शुरू करते हैं कंसेप्ट को, क्या है, कैसे काम करते हैं। तो सबसे पहले multiple scheduler के कंसेप्ट को समझने से पहले हमें Kubernetes के अंदर जो हमारा डिफ़ॉल्ट scheduler है, क्यूब scheduler, वो कैसे वर्क करता है उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो क्यूब scheduler एक डिफ़ॉल्ट scheduler है, जब भी हम Kubernetes को इंस्टॉल करते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट उसके साथ में आ जाता है। क्यूब scheduler का क्या काम होता है? क्यूब scheduler ये चेक करता है कि कोई भी नया नोड, नया जो पोर्ट, सॉरी नया पोर्ट जैसे ही बनता है तो उसको कोई भी नोड असाइन नहीं होता है। उस नोड को असाइन करने का काम होता है क्यूब scheduler का। तो क्यूब scheduler क्या करता है, उस पोर्ट की पहले रिक्वायरमेंट को देखता है, उसकी कॉन्फ़िगरेशन को देखता है कि वो पोर्ट किस टाइप का है और उसको क्या रिक्वायरमेंट है। रिक्वायरमेंट माने मतलब कि उसको क्या रिसोर्सेज चाहिए, कितना सीपीयू यूनिट्स चाहिए, कितनी मेमोरी यूनिट्स चाहिए और उसके अकॉर्डिंग उसको शेड्यूल करना है। यानी कि ऐसे नोड पे शेड्यूल करना है कि जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है उस पोर्ट की वो उस नोड पे जाके फुलफिल हो। तो वो पोर्ट के अंदर सारी कॉन्फ़िगरेशन को चेक करता है। सबसे पहले कॉन्फ़िगरेशन की वो देखता है कि रिसोर्स रिक्वायरमेंट क्या है, उसको कितनी सीपीयू कितनी मेमोरी चाहिए, क्या उस पोर्ट पे कोई टेंस और टॉलरेशन अप्लाइड है, क्या कोई नोड एफिनिटी अप्लाइड है, या फिर पहले ही हमने यामल फाइल में पोर्ट की दे रखा है कि हमें नोड सेलेक्टर का टर्म हमने यूज़ कर रखा है कि नोड सेलेक्ट करना है हमें सिर्फ इसी नोड पर स्पेसिफाई, इसी नोड पर हमें अपने पोर्ट को शेड्यूल करना है। तो ये सारी चीज़ें क्यूब scheduler पहले चेक करता है कि कहीं ऐसी सारी चीज़ें तो अप्लाइड नहीं है। अगर ऐसी चीज़ें अप्लाइड नहीं है तो तो उसको अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल करना है, उसको राइट नोड चूज़ करना है उस पोर्ट के लिए।
उसकी रिसोर्सेज रिक्वायरमेंट, उसकी कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस पर। तो क्यूब शेड्यूलर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है उस पोड को शेड्यूल करने में, राइट नोड उसके लिए चूज़ करना और उसको शेड्यूल करना। अब आगे देखते हैं हम कि ये शेड्यूलिंग का काम वो कैसे करता है, उसको कैसे पता चलता है कि ये इस पोड के लिए राइट नोड है एकदम। तो जो हमारा शेड्यूलर होता है ना, वो इस काम को दो स्टेप के अंदर करता है। सबसे पहला स्टेप होता है filtering the nodes. Filtering the nodes के अंदर क्या होता है कि क्यूब शेड्यूलर क्या करता है, क्यूब शेड्यूलर हो या कोई भी शेड्यूलर हो, अगर हम अपना custom scheduler इंप्लीमेंट करते हैं तो वो भी इसी तरह से काम करेगा। किस तरह से काम करेगा, वो दो स्टेप्स के अंदर एक राइट नोड चूज करेगा उस पोड के लिए। सबसे पहले स्टेप होती है filtering the nodes. Filtering the nodes जैसे ही हमें नाम से ही पता चल रहा है कि लेट सपोज कि हमारे पास में यहाँ पर एक पोड है जो आपको यहाँ पर राइट के अंदर दिख रहा होगा। इस पोड की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो है कि सीपीयू इसको फाइव यूनिट्स चाहिए और रैम इसको चाहिए five thousand G I B. Okay, इस नोड को, इस पोर्ट को शेड्यूल करने के लिए वो पहले ये देखेगा कि इस पोर्ट जो हमारा पोर्ट आया है जिसके अंदर जो एप्लीकेशन चल रही है उसकी रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा है। सीपीयू उसको फाइव यूनिट चाहिए, रैम उसको फाइव थाउजेंड जी आई बी चाहिए। तो उस रिक्वायरमेंट को देखते हुए वो सारे नोड्स को चेक करेगा कि ऐसे कौन से नोड्स हैं और उन नोड्स की रिक्वायरमेंट्स क्या है, उन रोड उन नोड्स की क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन है। लेट सपोज कि हमारे पास में यहाँ पर पांच नोड्स हैं। नोड वन में जितना सीपीयू है, नोड वन क्या है, यानी कि एक मशीन होती है। नोड वन की जो सीपीयू यूनिट्स हैं उसके पास में टू सीपीयू यूनिट्स हैं और रैम फाइव हंड्रेड है। तो वो मैच करेगा कि पोर्ट को चाहिए फाइव सीपीयू और यहाँ पे तो टू ही है, तो वो इसको क्या कर देगा, कैंसिल आउट, यानी कि फिल्टर करता है किन नोड को फिल्टर करना है जो उसके लिए कैपेबल है, उस पोर्ट को शेड्यूल करने के लिए कैपेबल है। तो पहला नोड तो यहाँ से डिसलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आते हैं नोड टू पे। नोड टू पे देखेगा, अच्छा सीपीयू यूनिट्स तो फाइव है, यानी कि सीपीयू तो हमारा मैच हो रहा है, बट रैम जो है वो टू थाउजेंड है, तो यानी कि ये बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा है, तो इसको भी वो कैंसिल कर देगा। फिर आता है नोड थ्री पर। नोड थ्री पे देखता है कि सीपीयू सेवन है और रैम सेवन थाउजेंड है, तो ये बिल्कुल उसको सही लगेगा और वो इसको यहाँ से फिल्टर कर लेगा। तो लेट सपोज कि हमने इसको फिल्टर कर लिया। ये हमारा शेड्यूलर कैसे काम करता है हम उसी तरह से सोच के इस चीज़ को कर रहे हैं। तो पहला नोड जो थ्री है वो हमारा फिल्टर आउट हो जाएगा, उसको साइड रख देगा कि हाँ हम इस पोड को इस नोड पे शेड्यूल कर सकते हैं। फिर आता है नोड फोर पर। नोड फोर पे वो चेक करेगा, अच्छा सी पी यू फाइव है और रैम फाइव थाउजेंड है, यानी कि ये तो बिल्कुल मैच्ड कर रहा है, बिल्कुल जितना हमारे पोर्ट को चाहिए उतना ही स्पेस है। तो एक बार के लिए तो इसको साइड में रख देगा वो, ठीक है। और आता है नोड फाइव पे। नोड फाइव की रिसोर्स रिक्वायरमेंट जो देखेगा, नोड फाइव की जो कॉन्फ़िगरेशन देखेगा तो वो बिल्कुल मैच करेगी, बिल्कुल, क्योंकि सी पी यू टेन है और रैम टेन थाउजेंड है। तो पहले वाले केस के अंदर जो पहला स्टेप था जिसके अंदर हमें फ़िल्टर करने थे नोड्स, उसमें से हमें फाइव के अंदर से थ्री नोड्स ऐसे फिल्टर आउट हो चुके हैं जो उस पोर्ट को रखने के लिए कैपेबल हैं।
तो पहला स्टेप डन हो चुका है। अभी भी ये हमने चूज़ नहीं किया है कि किस नोड पर पोर्ट रियली के अंदर जाकर शेड्यूल होगा। ओके, तो दूसरा स्टेप आता है ranking the nodes. Ranking the nodes के अंदर क्या होता है कि जो भी शेड्यूलर ने जिन जिन नोड्स को फिल्टर आउट किया है, अभी हमारे केस के अंदर तीन नोड्स फिल्टर आउट हो चुके हैं, तो उन नोड्स को रैंक प्रोवाइड करता है, कि स्कोर प्रोवाइड करता है, स्कोरिंग उन्हें मिल जाती है कि कौन सबसे बेस्ट है, यानी कि रैंकिंग होती है फर्स्ट सेकंड थर्ड की रैंकिंग कि कौन सबसे बेस्ट है। तो इस केस में सबसे बेस्ट क्या होगा, ये चीज़ कैसे है ना सेलेक्ट की जाएगी, यानी कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सबसे बेस्ट है। ओके, तो ये चीज़ कैसे होती है कि वो ये देखता है कि लेट सपोज कि मैंने इस पोर्ट को, जिसकी ये रिक्वायरमेंट है, इस पोर्ट को अगर मैंने नोड थ्री पे शेड्यूल कर दिया तो कितने रिसोर्स, यानी कि इसको शेड्यूल करने के बाद में कितने रिसोर्स उस नोड पे बच जाएंगे उसको शेड्यूल करने के बाद में। तो लेट सपोज कि हमने नोड थ्री पे इसको शेड्यूल कर दिया, तो नेट नोड थ्री पर शेड्यूल करने के बाद में, क्योंकि इसकी सी पी यू यूनिट सेवन थी और हमें रिक्वायरमेंट है फाइव, तो सेवन माइनस फाइव हो जाएंगे टू सी पी यू यूनिट्स, यानी कि दो सी पी यू यूनिट्स उसके बाद में उसको शेड्यूल करने के बाद में बचेगी, स्पेस इतनी बचेगी। और उसके बाद में हम बात कर लेते हैं रैम की। तो रैम जैसे कि फाइव थाउजेंड है ये सेवन थाउजेंड है, यानी कि two thousand G I B units यहाँ पर बचेगी। तो ये ठीक है, ये हमने कैलकुलेट करा। फिर आता है वो सेकंड नोड फोर पर। नोड फोर पे देखेगा कि यहाँ पे कितना सी पी यू और कितना रैम बचेगा इस नोड को शेड्यूल, इस पोर्ट को शेड्यूल करने के बाद में। तो यहाँ पर बिल्कुल हमें दिख रहा है कि एकदम एग्जैक्ट है, तो यहाँ पर बिल्कुल कुछ भी बचने वाला नहीं है। जैसे ये पोर्ट शेड्यूल होगा इस नोड पे आने वाले टाइम में कुछ और भी शेड्यूल नहीं किया जा सकता है। ओके, नोड थ्री पे आएगा, यानी कि नोड फाइव पर आएगा, और नोड फाइव पे दिखेगा कि इस शेड्यूल करने के बाद में, इस पोर्ट को शेड्यूल करने के बाद में कितने रिसोर्सेज लेफ्ट हो जाएंगे। तो इसको शेड्यूल करने के बाद में यहाँ पे five C C P U units और five thousand G I B RAM require, मतलब बाकी बच जाएगी। तो इसका मतलब ये है कि हम ऐसे पोर्ट को, दो ऐसे पोर्ट हम शेड्यूल कर सकते हैं। तो सबसे पहले रैंकिंग के अंदर वो क्या करता है कि वो जितनी रिसोर्स रिक्वायरमेंट थी उसको उसको शेड्यूल करने के बाद में कितने रिसोर्सेज लेफ्ट रहेंगे उनको माइनस कर देता है, यानी कि उनको कैलकुलेट कर देता है। अब कैलकुलेशन के बाद में रैंकिंग होती है। रैंकिंग क्या, यानी कि सबसे ज़्यादा जिसको मतलब शेड्यूल करने के बाद में भी सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज जिसके पास बचे रह जाएंगे वो आएगा रैंक नंबर वन में। तो इस केस में हमारे पास रैंक नंबर वन में आता है नोड फाइव, उसके बाद आ जाएगा नोड टू, नोड थ्री और फिर आ जाएगा नोड फोर। वैसे इस पर तो शेड्यूल बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि बिल्कुल भी रिसोर्सेज नहीं है इसके ऊपर। ओके, तो यहाँ पर फिर ऐसा होगा कि जो हमारा जो फाइनल नोड चूज़ करके आएगा वो होगा नोड फाइव।
तो जब हमारा पोर्ट शेड्यूल होगा तो वो नोड फाइव पे जाके शेड्यूल होगा। एक और केस यहाँ पर हो सकता है कि लेट सपोज ऐसा हो सकता था कि हमारे पास में नोड सिक्स भी होता है यहाँ पर, है ना, नोड सिक्स होता हमारे पास में। नोड सिक्स भी बिल्कुल सेम रिक्वायरमेंट यानी कि उसकी सेम कॉन्फ़िगरेशन होती और यानी कि सी पी यू टेन और रैम टेन थाउजेंड, और जब उसको शेड्यूल करते थे तो भी बिल्कुल सेम रिसोर्सेज उसके पास बचते हैं, यानी कि फाइव और फाइव थाउजेंड। ओके, तो इस केस में कौन रैंक में आएगा? ये बिल्कुल सही है ना, मतलब क्वेश्चन है एकदम। तो ऐसे केस में क्या होता है कि रैंडम सिलेक्शन होता है कि किसी को भी रैंकिंग मिल जाती है और किसी भी नोड पर वो जाके शेड्यूल हो जाता है, जब दोनों की कॉन्फ़िगरेशन यानी कि दोनों के जो रिसोर्सेज हैं वो सेम ही बच रहे हैं शेड्यूल होने के बाद में। ओके, तो ये हमारा बिल्कुल कंसेप्ट था कि किस तरह से Kubernetes के अंदर शेड्यूलर वर्क करता है, किस तरह से वो पोड के लिए राइट नोड को चूज़ करता है। तो आई थिंक आपको ये दोनों स्टेप्स, filtering the nodes और ranking the nodes, अच्छे से समझ आए होंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जब custom scheduler क्रिएट कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि शेड्यूलर आखिर में वर्क करता कैसे है Kubernetes के अंदर। ओके, आगे हम देखते हैं कि multiple scheduler का क्या कंसेप्ट होता है। multiple scheduler का मतलब होता है कि हम अपना का मतलब यानी कि एक ही Kubernetes क्लस्टर के अंदर मल्टीपल शेड्यूलर्स वर्क कर रहे हों। एक तो क्यूब शेड्यूलर होता ही है डिफ़ॉल्ट, बट हम अपना custom scheduler भी वहाँ पे इम्प्लीमेंट करते हैं, तो वहाँ पर हो जाएंगे मल्टीपल शेड्यूलर्स। अब केस ये आता है कि हम multiple scheduler क्यों क्रिएट करना चाहते हैं, क्यों, क्या ऐसा काम है जो क्यूब शेड्यूलर से नहीं हो पा रहा है जो हम अपना custom scheduler क्रिएट करने जा रहे हैं। तो इसका आंसर ये हो सकता है कि ऐसे बहुत सारे सिनेरियोज होते हैं जहाँ पर आपकी रिक्वायरमेंट्स अलग होती हैं, आपकी नीड्स के सूटेबल नहीं कर पाता है क्यूब शेड्यूलर, तब आप अपना custom scheduler इम्प्लीमेंट करते हैं। ऐसा केस कब हो सकता है कि लेट सपोज कि मैं कुछ ऐसा चाहती हूँ कि मेरे पास में दो पोर्ट्स हैं और मैं ऐसा चाहती हूँ कि जब पोर्ट वन शेड्यूल्ड हो जाए, अच्छे से वो रन करने लग जाए, उसके बाद में हमारा पोर्ट टू जो हो शेड्यूल्ड हो। कुछ ऐसे है ना सिनेरियोज हो सकते हैं, वहाँ पर हमारा custom scheduler हम उसको बना सकते हैं, उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो वो हमारी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग होता है, सबकी अलग अलग रिक्वायरमेंट्स है, उसके अकॉर्डिंग हम अपना custom scheduler इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अब बात आती है कि अगर आपके Kubernetes क्लस्टर के अंदर multiple scheduler वर्क कर रहे हैं तो multiple scheduler एक साथ काम कर सकते हैं, यानी कि बहुत सारे शेड्यूलर एक Kubernetes के अंदर हो सकते हैं और हम Kubernetes को ये बता सकते हैं, इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं कि कोई भी पोर्ट, लेट सपोज हाँ कोई भी एक port X Y Z port, उसको शेड्यूल करना है तो कौन सा शेड्यूलर यूज़ करके उसको शेड्यूल करना है, ये भी हम उसको बता सकते हैं, ठीक है। और अगर जैसे अगर हम देखा जाए कि Kubernetes को इंस्टॉल करने को, यानी कि Kubernetes को सेटअप करने के मल्टीपल वेज होते हैं। आप क्यूब एडीएम टूल से भी कर सकते हैं और भी अलग अलग तरीके होते हैं जो हम आने वाली वीडियोस में अच्छे से देखेंगे। तो लेट सपोज कि अगर आपने अपना Kubernetes cluster kube ADM tool से सेटअप किया है क्यूब एडीएम टूल से अगर आप सेटअप करते हैं Kubernetes को तो वहाँ पर जो भी कंट्रोल प्लेन कंपोनेंट्स होते हैं वो एज ए स्टैटिक पोड को रन कर as a static pod run करते हैं। और स्टैटिक पोड का कंसेप्ट हम अच्छे से पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, तो आई होप आपको अब पता होगा कि स्टैटिक पोड्स क्या होते हैं। तो Kubernetes के अंदर सारे कंट्रोल प्लेन कंपोनेंट्स क्यूब एडीएम से अगर आपका Kubernetes इंस्टॉल हुआ है तो वहाँ पर as a static pod run करते हैं। तो दैट मीन्स कि क्यूब शेड्यूलर भी as a static pod run करता है। तो अगर मुझे अपना custom scheduler बनाने हैं तो मेरे पास में दो तरीके हैं, या तो मैं Kubernetes के डॉक्स में जाऊं और क्यूब शेड्यूलर की बाइनरी को इंस्टॉल करूं और फिर अपना custom scheduler क्रिएट करूं, या फिर दूसरा तरीका है कि जैसे kube scheduler as a static pod चल रहा है उसकी यामल को यूज़ करके उसमें थोड़े से चेंजेस करके मैं अपना पोड क्रिएट करूं। दैट मीन्स कि हम अपना custom scheduler as a pod run करने वाले हैं और फिर custom scheduler का यूज़ करके उस एक पोड को क्रिएट करेंगे और उस पोड को शेड्यूल करवाएंगे उस custom scheduler से। आई थिंक आपको ये काफ़ी सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, पर एक एक करके हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है और काफ़ी ईजी टॉपिक है ये। तो चलिए अब एक बार लैब के अंदर चलते हैं, वहाँ पर अपना custom scheduler क्रिएट करके देखते हैं और एक पोड को शेड्यूल करके देखते हैं। तो हम आ चुके हैं अपनी लैब के अंदर और अब हम custom scheduler को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि अगर आपने Kubernetes को क्यूब एडीएम टूल से सेटअप किया है तो वहाँ पर सारे control plane components as a static pod run करते हैं और उनकी YAML file slash E T C slash Kubernetes manifest folder के अंदर रहती है। ओके, और आज हम करने वाले हैं अपने custom scheduler को इम्प्लीमेंट। तो पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि custom scheduler को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे पास में दो वेज होते हैं। सबसे पहला कि जब हम बाइनरी इंस्टॉल करके अपना custom scheduler बनाएं, या फिर दूसरा होता है कि जो स्टैटिक पोड की जो यामल फाइल है उसी को कस्टमाइज़ कर कर अपना custom scheduler बनाएं। तो आज हम सेकंड ऑप्शन को चूज़ करने वाले हैं और उसके अकॉर्डिंग अपना custom scheduler इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, हम आ चुके हैं अपने स्टैटिक फोल्डर के अंदर जहाँ पर सारे यामल फाइल्स पड़ी है स्टैटिक पोड्स की। तो वहाँ पर हमें दिख रही है क्यूब शेड्यूलर की यामल फाइल। तो एक बार उस फाइल को एक बार हम कैट कर लेते हैं और उसको देख लेते हैं कि ये हमारे पोर्ट की यामल फाइल है। अब आपको क्या करना है कि इसको कॉपी कर लेना है इस पूरी यामल फाइल को। आप लिनक्स की कमांड से भी कॉपी कर सकते हैं, मैं इसको इस वे से कॉपी कर रही हूँ। तो मैंने इसको कॉपी कर लिया है। अब आपको क्या करना है, अब हम एक फ़ाइल बना लेते हैं जिसका नाम होगा my scheduler dot YAML file. उसके अंदर हमने जो भी कंटेंट कॉपी किया है उसको पेस्ट कर देते हैं। अब हमें क्या करना है, अब जो स्टेप्स हम करने वाले हैं उसको बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब देखिए कि ये एक पोर्ट की यामल फाइल है और हम अपने हम अपना custom scheduler इंप्लीमेंट करने वाले हैं, राइट। तो हमें नेम सेक्शन के अंदर आना है। सबसे पहले इस क्यूब शेड्यूलर के नाम से हमें माई शेड्यूलर नाम बदल देते हैं, क्योंकि हम माई शेड्यूलर के नाम से अपना शेड्यूलर बनाने वाले हैं। और नेम स्पेस में मैं इसको डिफ़ॉल्ट नेम स्पेस में क्रिएट करने वाली हूँ। अगर आप इसको क्यूब सिस्टम नेम स्पेस के अंदर बनाना चाहते हैं तो भी आप बना सकते हैं, या फिर किसी और नेम स्पेस के अंदर भी बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। अब आपको नेक्स्ट आना है कंटेनर्स के कमांड सेक्शन के अंदर। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लीडर इलेक्ट ऑप्शन ट्रू। इसका क्या मतलब होता है कि जब आपके पास मल्टीपल मास्टर नोड्स होते हैं तो वहाँ पर मल्टीपल क्यूब शेड्यूलर्स भी होते हैं। तो जब पोर्ट को शेड्यूल करना होता है तो वो कौन सा शेड्यूलर जो है वो शेड्यूल करेगा। तो इस केस में क्या होता है कि एक लीडर इलेक्ट किया जाता है और वही लीडर जो होता है वो शेड्यूल करता है। तो ये एक प्रोसेस होती है। अभी हमारे पास में मल्टीपल मास्टर नोड नहीं है, इसलिए मैं लीडर इलेक्ट ऑप्शन को ट्रू की जगह पर फॉल्स कर रही हूँ। नेक्स्ट ऑप्शन आता है हमारा scheduler name, hyphen hyphen scheduler name, जहाँ पर आपको अपने शेड्यूलर का नाम देना है। ओके, मेरे शेड्यूलर का नाम माई शेड्यूलर है तो वो मैंने दे दिया। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी आपको ऐड करनी है यहाँ पर आएगी पोर्ट नंबर। पोर्ट में यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से सीखिएगा कि पोर्ट में क्या होता है कि हमें एक ऐसा पोर्ट नंबर फाइंड आउट करना है जिस जिसमें इस क्लस्टर में जिस पर कोई भी सर्विस रनिंग ना हो, और इस पोर्ट को इस क्यूब शेड्यूलर के लिए असाइन कर देना है। अब देखो कि जैसे हमने इस फाइल को कॉपी किया था तो यहाँ पे आपको लाइवलीनेस प्रॉप सेक्शन के अंदर पोर्ट नंबर दिख रहा होगा 10259। ये वो पोर्ट नंबर है जिस पर क्यूब शेड्यूलर रन कर रहा है। ओके, तो हमें एक ऐसा अवेलेबल पोर्ट फाइंड आउट करना है जिस पे हमारा custom scheduler रन कर सके। और वो चीज़ हमें कैसे फाइंड आउट करनी होगी, तो एक बार इस फाइल को सेव कर लेते हैं। अब क्या करना है, हमें लिनक्स की कमांड रन करनी है, net stat hyphen net U L P grep one zero two five nine. इस पर तो हमारा कौन सा क्यूब शेड्यूलर रन कर रहा है। तो जब आप इस कमांड को चलाओगे ना, रुको, इस कमांड में आपको यहाँ पर स्पेस देना है, तो इस कमांड को जब हम चलाएंगे ना तो हमें दिखेगा कि इस वाले पोर्ट पे हमारा क्यूब शेड्यूलर रन कर रहा है। अब हमें ऐसा फाइंड आउट करना है ऐसा पोर्ट जिस पर कोई भी सर्विस रनिंग ना हो, तो आपको रैंडम पोर्ट्स यहाँ पर डाल के अप्लाई करके देखना होगा। तो जैसे मैं फाइंड देख लेती हूँ कि 10282 इस पोर्ट पर अगर आपको कोई भी आउटपुट नज़र नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि वो पोर्ट यहाँ पर कोई भी सर्विस यूज़ नहीं कर रही है। तो इस तरह से आपके सिस्टम में कौन सा पोर्ट अवेलेबल है उसको फाइंड आउट करना होगा। तो अभी मेरे केस में 10282 है। वापस से आपको फाइल के अंदर आना है और जहाँ पर हमने पोर्ट सेक्शन को खाली छोड़ा था वहाँ पर जो आपने फाइंड आउट किया है पोर्ट को, उस पोर्ट को डाल देना है 10282। ओके, और लाइवलीनेस प्रॉप सेक्शन के अंदर भी इस पोर्ट को चेंज कर देना है और इसको मैं चेंज कर देती हूँ। और एक लास्ट प्रॉपर्टी और यहाँ पर ऐड करनी है अपन को, सिक्योर पोर्ट की, जिसको ज़ीरो कर देना। अब इस फाइल को सेव करके बाहर आ जाते हैं हम, और अब अपनी जो फाइल है वो आ चुकी है। अब हम इसको kubectl create hyphen f my scheduler जो यामल फाइल है उसको क्रिएट कर देते हैं, यानी कि हम जो पोड जो बनाया है उसको क्रिएट कर रहे हैं। अब देख लेते हैं कि क्या हमारा पोड रनिंग स्टेट के अंदर आ चुका है। तो यस, हमारा जो क्यूब शेड्यूलर था, यानी कि सॉरी हमारा जो custom scheduler था वो रनिंग स्टेट के अंदर आ चुका है, यानी कि हमारा शेड्यूलर डिप्लॉय हो चुका है। अब हम एक पोड डिप्लॉय करके देखेंगे और उस पोड को माई शेड्यूलर से शेड्यूल करवाएंगे। वो कैसे होगा, तो यहाँ पर मैंने एक फ़ाइल पहले से बना रखी है, वो है पोड डॉट यामल फाइल। जो ये यामल फाइल से आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक ब्लॉग की लिंक मिलेगी, वहाँ पर आपको पोड डॉट यामल और माई शेड्यूलर डॉट यामल दोनों फाइल्स आपको मिल जाएगी। प्लस आपको जो कंसेप्ट अभी हम इस वीडियो में पढ़ रहे हैं वहाँ पे आप डिटेल में उसको अच्छे से समझ सकते हैं। तो ब्लॉग की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप उसे चेक कर सकते हैं। तो ये हमारी पोड डॉट यामल फाइल है। अब इसमें क्या हो रहा है कि इसमें हम एक पोड क्रिएट कर रहे हैं माई पोड नाम से, और जिसकी इमेज हम एंजिनिक्स यूज़ कर रहे हैं, राइट। हमें इस पोड को जो हमने अभी custom scheduler शेड्यूल जो हमने custom scheduler इम्प्लीमेंट किया है, उस शेड्यूलर से हमें ये वाला जो पोड है शेड्यूल करवाना है। तो उस केस के लिए हमारे पास में एक प्रॉपर्टी होती है शेड्यूलर नेम। इस प्रॉपर्टी को आपको यामल फाइल में सेट करना होता है और जो जिस शेड्यूलर से आपको है ना शेड्यूल करवाना है उसका नाम देना होता है। तो हमारे केस में अभी वो माई शेड्यूलर है। तो ये हमारी पोड की यामल फाइल कुछ इस तरह से दिखेगी। अब हमें क्या करना है, इस पोड को क्रिएट कर देना है। तो मैं इस पोड को क्रिएट कर देती हूँ। अब देखते हैं कि क्या हमारा पोड रनिंग स्टेट के अंदर आ चुका है। तो अभी हमारा जो पोड है कंटेनर क्रिएटिंग स्टेट के अंदर चल रहा है। ओके, तो एक बार इसको थोड़ा सा रनिंग स्टेट के अंदर आने देते हैं और फिर मैं आपको बताती हूँ कि इस पोड को कौन से शेड्यूलर ने शेड्यूल किया है, क्यूब शेड्यूलर ने या फिर हमारा custom scheduler जो कि है माई शेड्यूलर। तो हमारा पोड आ चुका है रनिंग स्टेट के अंदर। अब हमें कैसे पता चलेगा कि किसने शेड्यूल किया है, तो आपको कमांड रन करनी है kubectl describe pod my pod. Okay, तो इससे हमें जो भी डिटेल इंफॉर्मेशन होगी उस पोड की वो हमें मिल जाएगी। तो आपको आना है इवेंट सेक्शन के अंदर जो सबसे लास्ट में होता है, वहाँ पे आप देखोगे कि जो शेड्यूल्ड हुआ है ये पोड, उसको शेड्यूल करने वाला क्यूब शेड्यूलर नहीं है बल्कि माई शेड्यूलर है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमारा हमने किस तरह से इस वीडियो में अपना custom scheduler डिप्लॉय किया और उस custom scheduler से हमने अपने एक पोड को शेड्यूल भी करवा के देखा। आई होप आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आप इस प्रैक्टिकल करने में कुछ भी दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं आपकी हेल्प करूँगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, बने रहिए मेरे साथ में। इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.